मर्दों में इनफर्टिलिटी बढ़ती चली जा रही है। मर्दों के अंदर बच्चे पैदा करने की ये जो कमी और कमज़ोरी दिन पे दिन बढ़ती चली जा रही है, इसमें कुछ खास बीमारियां हुआ करती हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुआ करती हैं। उसमें मैं कुछ नाम ले रहा हूँ, जैसे ओलिगोस्पर्मिया, ओलिगोस्थेनोस्पर्मिया, अजूस्पर्मिया। इस तरह की कुछ बीमारियां हैं जिसकी वजह से मर्द बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं रहता। इसी को हम मेल इनफर्टिलिटी बोलते हैं, यानी पुरुष banjhpan। आज का मेरा टॉपिक यही है। आज हम बात करेंगे अजूस्पर्मिया क्या है। इस बीमारी को समझने से पहले समझते हैं कि आपका वीर्य, आपका सीमेन क्या होता है। दरअसल जिसे हम वीर्य कहते हैं वो sex के दौरान आपके ling से बाहर आता है, वो फ्लूइड वीर्य कहलाता है। और इस वीर्य के दो हिस्से होते हैं, यानी ये दो चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहली चीज sperm यानी शुक्राणु। ये शुक्राणु कहाँ बनते हैं? ये जो आपके ling के नीचे एक थैली नुमा लटकती हुई दिखाई देती है, जिसे हम स्क्राम्टन बोलते हैं। इसके अंदर दो गोलियां होती हैं जिसे हम टेस्टिकल्स बोलते हैं। इन गोलियों के अंदर ये शुक्राणु बनते हैं। आप कहेंगे कि शुक्राणु इसके अंदर बने तो ये जो पानी जैसा बाहर आता है, दूध की तरह जैसा चिपचिपा रहता है, ये कहाँ बनता है? जी, ये आपके पेट के अंदर यानी पेट के निचले हिस्से में कुछ ग्लैंड्स होते हैं, यानी ये अंगूर के गुच्छे जैसे कुछ थैलियां होती हैं जिसमें ये पानी बनता है। तो पता लगा आपका वीर्य इस पानी से जो पेट के अंदर जो ग्लैंड्स हैं, जिसे हम प्रोस्टेट ग्लैंड्स, सेमाइनल वेसाइकल जिन्हें हम बोलते हैं, इन ग्लैंड्स के अंदर बनता है और गोलियों के अंदर आपके शुक्राणु बनते हैं। ये दोनों आपस में आके मिल जाते हैं sex के टाइम पे और वीर्य की शक्ल में बाहर निकलते हैं। अगर ये शुक्राणु आपके टेस्टिकल में बने ही ना या बन जाए और ख़राब हो जाए और ख़राब होके ज़ीरो हो जाए, यानी आपके वीर्य के अंदर एक भी शुक्राणु मौजूद ना हो। जी हाँ, इसी को हम अजोस्पर्मिया कहते हैं, यानी आपके वीर्य में शुक्राणु की एक भी संख्या मौजूद ना हो, यानी ज़ीरो हो जाए, इसे हम अजोस्पर्मिया कहते हैं। आपका वीर्य बाहर निकलता है लेकिन उसमें एक भी शुक्राणु नहीं होते। एग्जैक्टली जब आपके वीर्य में एक भी शुक्राणु यानी शुक्राणुओं की मात्रा एकदम नहीं रहेगी तो आप बच्चे पैदा करने के काबिल नहीं होंगे। चाहे आप और आपका शरीर देखने में कितना भी सुंदर और हेल्दी हो। मसलन आपके पास एक 1 करोड़ की महंगी गाड़ी हो और उसमें पेट्रोल की जगह आप डीजल फ्यूल यूज़ करें तो क्या गाड़ी चलेगी? नहीं। ठीक वैसे आपके वीर्य में शुक्राणु की मात्रा होनी चाहिए बच्चे पैदा करने के लिए। आप बहुत सुंदर और हेल्दी हैं, that is doesn't matter. Matter करता है कि आपके वीर्य में शुक्राणु की मात्रा होनी चाहिए। अगर नहीं है तो that is आप अजोस्पर्मिया से पीड़ित हैं, तो आपको ज़रूरत है एक sexologist डॉक्टर की।